बहनों भाइयों नमस्कार, मैं हूं पंडित दिनेश नारायण पांडे और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय चैनल ग्रहवाणी। बहनों भाइयों, एक विशेष दुविधापूर्ण स्थिति है लोगों के पास कि जिन लड़कियों का विवाह पिछले वर्ष या इस वर्ष हुआ है और उनका ससुराल में पहला करवा चौथ का व्रत है, तो वो करवा चौथ का व्रत करें या ना करें, क्योंकि शुक्र अस्त है तो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, लोगों के मन में शंका है और दुविधा भी है, सही निर्णय नहीं हो पा रहा है। बहनों भाइयों, आइए शास्त्रों को देखते हैं। तो शास्त्र कहते हैं, गार्ग्य संहिता में बताया गया, अस्तगे च गुरौ शुक्रे बाले वृद्धे मलिम लुचे उद्यापनम उपारंभम व्रतानाम नैव कारयेत। इसका अर्थ ये है कि बृहस्पति या शुक्र अस्त हो जाए तो अस्त होने के पहले के तीन दिन, और ये जो तीन दिन होते हैं ये वृद्धत्व के होते हैं, और उदय होने के बाद के जो तीन दिन होते हैं वो बालत्व के होते हैं। यानी शुक्र हो या गुरु हो, अस्त हो जाए तो अस्त होने के पहले के तीन दिन और उदय होने के बाद के तीन दिन ये वर्जित हैं, ये व्रतारंभ में वर्जित हैं। ऐसे अवसर में व्रत का प्रारंभ और उत्सर्ग नहीं करना चाहिए। अब इस वर्ष शुक्र अस्त हुए हैं 28 सितंबर को, तो इस सूत्र के हिसाब से, इस शास्त्र वचन के हिसाब से अगर 28 सितंबर के पहले पड़ा होता यह त्योहार तो भाई वर्जित था, 25 तारीख तक पड़ा होता, लेकिन ऐसा नहीं है। इसलिए यह यह बिल्कुल आप इस पर शंका ना करें और दुविधा ना पालें कि ये व्रत नहीं किया जा सकता है, क्योंकि शास्त्र आज्ञा के अनुसार अस्त होने के पहले तीन दिन वृद्धत्व के होते हैं और उसी समय ये व्रत करना, व्रत प्रारंभ करना वर्जित माना जाता है। इसी तरह उदय होने के बाद के तीन दिन ये बालकत्व के होते हैं और इसमें भी किसी भी व्रत का शुभारंभ करना या उद्यापन करना वर्जित माना जाता है। शास्त्र और भी कहते हैं कि सोम शुक्र गुरु सौम्य वासराः सर्वकर्मसु भवन्ति सिद्धिदा, यानी व्रत सोम शुक्र बृहस्पति और बुधवार को प्रारंभ हो तो सब कार्यों में सफलता देता है।
और इस समय तेरह अक्टूबर जब करवा चौथ का व्रत है, उस दिन सिद्धि योग भी है, इसलिए सर्वसिद्धि देने वाला है। तो जिन कन्याओं का विवाह पिछले वर्ष हुआ है या इस वर्ष हुआ है और उनका पहला करवा चौथ है, तो बेझिझक उनको रहना चाहिए। किसी भी तरह का शंका अपने दिमाग में न रखें और पूरी भक्ति भाव के साथ भगवान शिव, माता पार्वती, स्वामी कार्तिकेय और चंद्रमा का पूजन करें और व्रत को पूर्ण करें। जय माता की।